जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily Read Book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग एक अप्रैल 2021 का पेपर देखेंगे और यह फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। इस वीडियो में हम लोग जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को देखेंगे और यह N T P C C B T one का पेपर है। आज का जो पेपर होगा वो बासठवां पेपर होगा, यानी इससे पहले हम लोग इकसठ पेपर का अध्ययन कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है, वहां से आप एक एक करके देख लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि इन सभी पेपर का पीडीएफ आपको बिल्कुल मुफ्त में मिले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही Telegram link दिया हुआ है, वहां से जाके आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और दोनों पार्ट वन और पार्ट टू पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। अगर पार्ट वन पर ऑलरेडी डाउनलोड किए हुए हैं तो पार्ट टू भी अपलोड कर दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि अभी यह इस चैनल का टारगेट है वन थाउजेंड। आपके लिए इतना कर रहे हैं, लगभग आज बासठवां पेपर है और मात्र चार सौ सब्सक्राइबर अभी तक हुए हैं, इसलिए प्लीज़ आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिए, एक हज़ार सब्सक्राइबर पूजिए, पुराने की कोशिश कीजिए। उसके बाद आगे हम और आपको कहीं ना कहीं हेल्प करते रहेंगे, जहाँ तक हमको संभव हो रहा है हम कर रहे हैं। और तबीयत में सुधार जिस, जिस तरह से होगी और ज़्यादा कुछ वीडियो अपलोड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। बैंडिकूट निम्नलिखित में से किसे संदर्भित करता है? तो इसका आंसर होगा एक जल निकाय स्वच्छ स्वच्छक रोबोट। अगला प्रश्न है, एनालॉजी टेस्ट का प्रश्न है, बल्ला क्रिकेट से संबंधित है तो स्टिक है हॉकी से संबंधित, स्टिक हॉकी से संबंधित है। अगला प्रश्न है, दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर का नाम क्या है? तो इसका आंसर होगा एनिएक। दुनिया का पहले डिजिटल कंप्यूटर कौन था? एनिएक था। अगला प्रश्न है, ये मैथ का प्रश्न है। मैथ का प्रश्न हम इस वीडियो में नहीं देखेंगे, सिर्फ जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को देखते हैं। कौन सा हार्मोन शरीर में रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है? तो इंसुलिन रक्त शर्करा के, के स्तर को नियंत्रित करता है, इंसुलिन। अगला प्रश्न है, तेजस नामक स्वदेशी एलसीए फाइटर जेट का निर्माण किसने किया है? तो इसका आंसर होगा Hindustan aeronautics limited, H A L. अगला प्रश्न है, दुर्भावनापूर्ण कारणों के लिए उपयोगकर्ता की संवेदनशील जानकारी जैसे यूजर नेम, पासवर्ड और क्रेडिट कार्ड विवरण आदि प्राप्त करने के प्रयास को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा फिशिंग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संक्षिप्त नाम और उन उसके पूर्ण रूप से गलत युग्म है? तो इसका आंसर होगा U R L. Uniform reserve locator नहीं, रिसोर्स लोकेटर होता है, ये गलत है, जबकि ये सब सही है, आप देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइड का गुण नहीं है? तो एक नंबर ये कोलाइड का गुण नहीं है, सॉरी जो एक ये है तो कौन सा गुण है पढ़ देते हैं। बहुत छोटे आकार के कण कारण अकेले कणों के को नगण्य आंखों से नहीं देखा जा सकता। बाह्य बल से मुक्त होने पर वे स्थिर नहीं होते हैं। कोलाइड एक विषमांगी मिश्रण है। अगला प्रश्न है, अपने जल के पोषक संवर्धन द्वारा एक झील की प्राकृतिक आयु वृद्धि को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा सुपोषण। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा विस्तार किसके शासनकाल में देखा गया? तो इसका आंसर होगा मोहम्मद बिन तुगलक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? तो इसका आंसर होगा मंजीरा। इनमें से कौन सी नदी धुआंधार जलप्रपात से संबंधित है? तो नर्मदा नदी धुआंधार जलप्रपात से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित रेशे का उदाहरण है? तो रेयॉन एक मानव निर्मित रेशा है, जबकि लिनन, जूट और रेशम प्राकृतिक रेशा है। अगला प्रश्न है, <coughs> सॉरी, अगला प्रश्न है, चींटी के काटने से शरीर में प्रवेश करने वाले फॉर्मिक एसिड के प्रभाव को बेअसर करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? तो गेहूं एक रबी फसल है, ये खरीफ फसल नहीं है, जबकि बाजरा, धान, ज्वार एक खरीफ फसल है। अगला प्रश्न है, राजा राममोहन राय के विचारों के प्रचार प्रसार के लिए तत्वबोधिनी सभा सभा की स्थापना इनमें से किसने की थी? तो इसका आंसर होगा देवेंद्रनाथ टैगोर ने। रविन्द्रनाथ टैगोर शांति निकेतन की स्थापना किए थे। अगला प्रश्न है, अधोजल वस्तुओं अंडर वाटर ऑब्जेक्ट की दूरी, दिशा और चाल को मापने के लिए अल्ट्रासोनिक तरंगों का उपयोग करने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा सोनार।
अगला प्रश्न है, इनमें से किसे फरवरी 2021 में राज्यसभा में विपक्ष के नेता के रूप में नामित किया गया था? तो इसका आंसर होगा मल्लिकार्जुन खड़गे। अगला प्रश्न है, भारत के इनमें से किस बंदरगाह का नाम बदल कर दीनदयाल बंदरगाह रखा गया है? तो कांडला बंदरगाह का नाम बदल दिया गया है, इसका नाम नया नाम हो गया है दीनदयाल बंदरगाह। और कांडला बंदरगाह एक ज्वारिया बंदरगाह है। और कांडला बंदरगाह कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस प्रतिवर्ष डैश की स्मृति में मनाया जाता है। तो इसका आंसर होगा पोखरण द्वितीय। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने राष्ट्रीय किसान नीति को मंजूरी कब प्रदान की थी? तो इसका आंसर होगा 2007 में। उस पंजाबी मुसलमान का नाम बताइए जो कैम्ब्रिज का ये छात्र था और जिसने 1933 में पाकिस्तान नामक शब्द गढ़ा था। पाक तो इसका आंसर होगा चौधरी चौधरी रहमत अली, और जिसका वर्तमान में नाम पड़ गया पाकिस्तान। अगला प्रश्न है, नीचे चार युग्म दिए गए हैं जिनमें से प्रत्येक राज्य और एक लोक नृत्य को निरूपित करता है। राज्य और लोक नृत्य इनमें से कौन सा युग्म गलत है? असम बिहू सही है, छत्तीसगढ़ डांगला, गुजरात गरबा, उत्तराखंड तपाली ये गलत है। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने मौर्य प्रशासन में अध्यक्षों को विभिन्न विभागों के अधि अधीक्षकों के रूप में उल्लिखित किया था? तो इसका आंसर होगा कौटिल्य। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य एनबीएफसी द्वारा नहीं किया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा मांग आधारित जमा स्वीकार करना। अगला प्रश्न है, the general theory of employment inter interest and money के लेखक कौन थे जिसने अर्थशास्त्र की एक अलग शाखा के रूप में मैक्रो इकोनॉमिक्स की नींव रखी? तो इसका आंसर होगा जॉन मेनार्ड कीन्स। अगला प्रश्न होगा, महात्मा गांधी ने किस अधिनियम के विरोध में लोगों से 6 अप्रैल 1919 को एक दिन के लिए अहिंसक विरोध दर्शाने को कहा? तो इसका आंसर होगा रोलेक्ट एक्ट। रोलेक्ट एक्ट कब हुआ था? तो 1919 ईस्वी में हुआ था और इसे ही बिना अपील बिना दलील का कानून कहा गया।
अगला प्रश्न है, हरियाणा के किस जिले में परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थित है? तो इसका आंसर होगा फतेहाबाद। थोड़ा ये भारी क्वेश्चन है। किस संवैधानिक संशोधन को मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है जिसके तहत स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों को लागू किया गया था? तो इसका आंसर होगा बयालीसवां संविधान संशोधन को ही मिनी संविधान कहा जाता है। इंदिरा संविधान भी इसी को कहा जाता है। और बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। और चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, ऑड मैन आउट का प्रश्न है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, यूरोप। तो इसमें और में क्या छांटना है? तो ये सभी महाद्वीप के नाम हैं, जबकि इंडिया एशिया महाद्वीप का एक देश है। अगला प्रश्न है, भारत में कीमतों में वृद्धि के एवज में सरकारी कर्मचारियों को दिए जाने वाले महंगाई भत्ते की गणना के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक संख्या C P I I W. अगला प्रश्न है, निरक्षीय तल और कक्षीय तल एक दूसरे से किस कोण पर झुके हुए हैं? तो इसका आंसर होगा साढ़े तेईस डिग्री। अगला प्रश्न है, बोधिसत्व की अवधारणा इनमें से किसके किससे संबंधित है? तो इसका आंसर होगा महायान बौद्ध धर्म से। अगला प्रश्न है, विनय और सूत पिटक इनमें से किसकी शिक्षाओं का संकलन है? तो इसका आंसर होगा गौतम बुद्ध, विनय पिटक और सूत पिटक, और इसका एक और पिटक था अभिधम्म पिटक। अगला प्रश्न है, पाँच मार्च 2019 को शुरू हुई प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का लक्ष्य किसे लाभान्वित करना है? तो इसका आंसर होगा असंगठित क्षेत्रों के श्रमिकों को। उस प्रकार के पोषण का नाम बताइए जिन जिसमें जीवन सॉरी जिसमें जीव अपना पोषण मृत और विघटनशील पदार्थों से विलयन के रूप में प्राप्त करते हैं। तो इसका आंसर होगा मृतजीवी पोषण, सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन। अगला प्रश्न है, उस विकल्प का चयन करें जो संगठन और उसके मुख्यालय के सही मेल को दर्शाता है। तो इसका आंसर होगा गेट जेनेवा।
बायू बायूकॉन ने इनमें से किसकी होलसेल ट्रेडिंग के लिए पहला भारतीय प्लेटफॉर्म प्रस्तुत किया था? तो इसका आंसर होगा क्रिप्टो करेंसी। अगला प्रश्न है, भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका आंसर होगा बराहगिरी वेंकटगिरी यानी बीवी गिरी। 2014 में शुरू किए गए गंगा स्वच्छता कार्यक्रम का नाम बताइए। तो इसका आंसर होगा नमामि गंगे प्रोजेक्ट। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 ईस्वी में हुई थी और किस अधिनियम के तहत? 1934 के अधिनियम के तहत। अगला प्रश्न है, अब प्रश्न को प्रश्न समाप्त होने वाला है लगता है। किलोग्राम द्रव्यमान तो किलोमीटर लंबाई। श्रीलंका द्वीप तो भारत प्राय द्वीप। असंगत का चयन करें। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आयरन, फ्लोरीन ये सभी गैस हैं, जबकि आयरन धातु है, यानी इससे ये भी कहते हैं ये सभी अधातु हैं, जबकि आयरन एक धातु है। Pick the odd one out, kilometre, centimetre, mile और मीटर। तो इसका आंसर होगा माइल। तो इस वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर नेक्स्ट पेपर के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, जो नहीं आता है उसे समझते रहिए और जो आता है उसे भी रिवाइज करते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।